Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। हाथों पर बर्थमार्क यानी कि जन्म चिन्ह होने का क्या मतलब होता है? दोस्तों, पिछले वीडियोस में मैंने आप सभी को शरीर के अन्य भागों पर बर्थमार्क यानी कि जन्म चिन्ह होने का मतलब बताया था। यदि वह वीडियोस आपको देखना है तो नीचे दिए गए लिंक पर जाकर देख सकते हैं। यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, किसी भी महिला या पुरुष के शरीर पर यदि कोई निशान जन्म से होता है तो यह बर्थमार्क यानी कि जन्म चिन्ह कहलाता है। दोस्तों, लगभग अधिकांश लोगों के शरीर पर ये निशान अवश्य पाए जाते हैं। समय बढ़ने के साथ ही साथ इन निशानों का आकार, रंग इत्यादि घटता बढ़ता देखा जा सकता है। इनका रंग कभी लाल, काला, भूरा या त्वचा के रंगों जैसा हो सकता है। इन निशानों पर कई बार बालों को भी देखा जा सकता है। वैसे तो कई लोग इन निशानों को अलग-अलग नामों से भी जानते हैं, जैसे लक्षण, दाग या जन्म चिन्ह इत्यादि। कुछ लोग इन निशानों को पिछले जन्मों से भी जोड़कर देखा करते हैं। दोस्तों, बहुत से लोग इन निशानों को सामान्य भी समझते हैं, परंतु यदि हम बात करें ज्योतिष या शास्त्रों की, खासकर सामुद्रिक शास्त्र की, तो इस शास्त्र में इन लक्षणों का विस्तृत विवेचन किया गया है। सामुद्रिक शास्त्र में महिलाओं और पुरुषों के शरीर के इन लक्षणों का अलग-अलग मतलब भी बतलाया गया है। तो आइए जानते हैं इन लक्षणों का शरीर पर होने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार यदि किसी महिला अथवा पुरुष के दोनों हाथों में से किसी भी एक हाथ पर बर्थमार्क यानी कि जन्म चिन्ह होता है तो यह अत्यंत शुभ संकेत माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि ऐसे लोगों को जीवन में मान सम्मान, यश, पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति अवश्य होती है। ऐसे लोग जीवन में कोई न कोई बड़ा या महान कार्य अवश्य करते हैं। ऐसे लोगों का जीवन कुल मिला के सफल माना जा सकता है। परंतु यदि यही निशान उंगली पर या उंगलियों के बीच में होता है तो ऐसे लोग स्वतंत्र विचारों वाले माने जाते हैं। ऐसे लोगों को अपना जीवन आज़ादी के साथ जीना पसंद होता है। परंतु यदि यही निशान किसी महिला अथवा पुरुष के भुजा पर होता है तो भी यह शुभ संकेत माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि ऐसे लोग अपने परिवार को बहुत प्यार करते हैं और परिवार के लिए कुछ भी कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसे लोगों का जीवन सामाजिक तौर पर मजबूत कहा जा सकता है।
ऐसे लोग घर, बच्चों और परिवार की परवरिश में समय बिताते देखे जा सकते हैं। दोस्तों, ये तो हो गई शास्त्रों से संबंधित बातें। आइए जानते हैं कि विज्ञान के अनुसार मनुष्य के शरीर पर Birthmark यानी कि जन्म चिन्ह होने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, विज्ञान के अनुसार जब शरीर में मेलानिन नामक तत्व की अधिकता हो जाती है, जिसकी वजह से शरीर पर ये जन्म चिन्ह बन जाते हैं। कारण कुछ भी हो, सभी की अपनी अलग-अलग मान्यताएं मानी जाती हैं। विज्ञान की माने तो शरीर पर Birthmark यानी कि जन्म चिन्ह मेलानिन नामक तत्व की अधिकता की वजह से होते हैं, परंतु यदि शास्त्रों की माने, खास तौर पर सामुद्रिक शास्त्र की, तो Birthmark यानी कि जन्म चिन्ह अपने आप में कई गूढ़ रहस्य छिपाए हुए है, जो व्यक्ति के व्यक्तित्व के बारे में, भाग्य दुर्भाग्य के बारे में बहुत कुछ बताता है। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में मैं आप सभी को शरीर के अन्य भागों पर Birthmark यानी कि जन्म चिन्ह होने का मतलब बताऊंगी। आशा करती हूँ कि आज की दी गई जानकारियाँ आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया कमेंट करके आप अपनी राय अवश्य दें। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।